नमस्कार दोस्तों स्वागत है सभी कामेरेस चैनल पर जिसका नाम है अक्षिलास अक्षा से अनौलिवियनर तो उमीद है सभी आप अच्छे होंगे घर बैठके सीख रहे होंगे तो जैसा कि सबको पता ही है अक्षिला के गयान में आप वे एर फोर्स नेवी एंटी एक के त ट्रेक्स के साथ 40 सेकंड के नतरकताब सवाल कर रहे हैं और बच्छे सवाल के कोश्चन्स भी मुझे भेए रहे हैं तो जैसा कि सबको पता यह प्राबिलिटी और टेक्नोमेटर हमारा कम्ट्रीट हो गया लाश वीडियो समने कप्डेट कर लिए डेली रेगुलर वीडियो डाले जा रहे हैं तो जैसे कि हम आगे बढ़ते हैं हमारा तीसर टॉपिक आज रहेगा जो की कॉडिनेट जमेट्री रहेगा एयर फोर्स नेवी में सबसे अरह पूछा आता है और एंडी में इसका कॉन इक्स्रेक्शन के टाइम साथ यह लंबा जाने वाले टॉपिक काफ मेरे साथ जुड़े रहना है तो अगले 16-17 मिनिट में आपके लूँगा और स्टार्ट करूंगा आज का टॉबिक कॉर्डिनेट मेट्री और सबको पता है मैं साथ साथ बच्चों को प्रोसेस हो रहा है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्स्राइब जरू करना है तो start करते हुमारा coordinate geometry हमारा पार चूरू होता है 10 वे हम लोग पढ़के अच्छा आते हैं वरी दूक किया है सब आरे हमारे Ο पस क्या रहता है इसमें distance formula आता है what is distance formula distance formula is always x1-y1 x2-y2 इस तरीके से रहता है तो d बेलाबर एक formula होनता है x1-x2 का whole square प्लस y1-y2 का whole square इस तरीके से questions रहता है तो questions आता है इससे पहले ही formula लग गया पॉइंट दियें के वन एंट 23 find the distance between unit is 5 ठीक है तो find is तो हम लोग क्या करेंगे x1-x2 वही लगाएंगे उपर वाला formula अपना प्लस 1-3 का whole square इजी जाएगा topic सासा सवाल करते रहेगा बेटा ध्यान नखिएगा और अपने डाउट भी पूछते रहे डबल एट 59691994 पर इस्टाग्राम पर डीम कर सकते हैं श्लास के नाम से पेज़ा और लिंक में डिक्सक्रिशन में लिंक डाल दिये गया है ठीक है तो अब आपको आज को ट्रिक बताता हूं से पहले जब दूरी में के कमान पूछे तब प्लस माइनस कोप्य होगा जहान रखिएगा वेन दे आस्क अबाउट दे वैल्यू अफ के दे उसे प्लस माइनस बोथ साइन एक्वाल यह वाला साइन होगा यह उस हो गई होगा ठीक है in the distance question to ask the value of k the answer will be is plus and minus जहान रखिएगा यह गरबढ़ हो जाती है कि वह प्लस कही लिख दे जिया है कि बल माइनस कही है ठीक है खुछ आते important point पहला point होता है जैदी point दिया है x1 y1 तो distance क्या रहेगा हमेशा ध्यान रखिएगा x1 और y1 ठीक है और point दिया है x1 y1 अगर ऐसे दिया है तो क्या रहेगा यह y1 मतलब क्या यहां पर y1 और यह x1 यह उल्टा हो जागा यह वाला और इसका काम उल्ट का काम करेगा next question आते है for example point is two and three find from distances x and y distance x is y तो x is y है answer क्या हो जागा ध्यान रखिए कि यह की लिए पूछ रहा तो यह वाला answer हो गया 2 और x की लिए पूछेगा तो यह वाला हो गया ठीक है next question की तरह पढ़ते है next आता है point xy xy from the distance from the origin origin को हिंदी में कहते है मूल बंदू तो इसका formula क्या एंजाएगा एक्स वन को स्कार सारी एक्स वन के स्कार प्लस वाइवन के स्कार खाता मानसर यह पॉइंट दी है अगर point three and four find origin तो रूट 9 ब्लस 16 खाता मानसर यानि 25 यानि 5 हो गया इस तरीके से में सवाल करने होंगे next आता है हमारे पास section formula के सब्सक्राइब बहुत important जाने वाला है तो सब चोड़े रही है साथ में वीडियो को एंट तक देखना है यह तो बेसिक कबर हुआ section formula is using that like way वहादन सूतर हिंदी में यूज़ दूगते है जिसे सबसे पहले internal बोले आता तो internal के लिए क्लिए क्लगता है हमेशा प्लस लगता है तो एक line है मारे पास x1 y1 x y और x2 y2 और यह point हो गया b j हो गया m यह m हो गया और यह a हो गया इस तरीके से हम लोग बोलते है एक m हो गया एक side n हो गई तो एक formula बनता है x बराबर m x2 plus n x1 upon m plus n in case y के लिए पूचेगा तो m y2 plus n y1 m plus n ठीक है अगर यह external के बात करता है तो external के लिए क्या बोलेंगे हम लोग तो इसका उल्टा हो जागा यह नहीं x बराबर m x2 minus n x1 upon m minus n and y के लिए m y2 minus n y1 upon m minus n इस तरीके से हम लोग सवाल कर सकते हैं इसके ठीक है next आता है मारे पर इसका formula रहता है कुछ सवाल आते हैं find that the point find that the point 1,4 and 4,5 are internally ratio to internally division यानि आंतर विवाजन बोलेगा वो सवाल में तो इसके अब सब्स लगेगा तो x1 y1 x2 y2 m n तो लगा देंगे m बराबर इस formula अपना पूरा वही वाला जिसके हमने लगा दिया plus था तो plus 11 upon 5 पहला और y के लिए निकलेगा y के लिए point निकालेंगे तो 2 x 5 plus 3 x 4 upon 5 तो 22 upon 5 यह इस तरीके से हो गया अगला question आता है find the point 2,3 and 5,6 2,3 and 5,6 इस तरीके से question दिया है तो इसका क्या करेंगे हम लोग 2,3 and 5,6 दे रहा है ratio क्या रहा है 4 ratio 5 external external के लिए पता ही आपको minus कर देंगे पूरा formula वही वैस minus किया जागी 4 x 5 minus 5 x 2 upon 1 minus 1 ठीक है sorry minus 1 यह आगा हूँ जहाँ पर 5 minus 4 करेंगे 5 minus 4 and y के लिए करेंगे 4 x 6 minus 5 x 5 upon minus 1 तो यह minus 9 होगा यह minus 10 होगा इस तरीके सा answer मिल जागा अगला question आता है find the point which points are 1,2,5,6 अग ट्राइस्ट ट्राइस्ट क्राइस्ट के लिए P हो गया 1 ratio 2 और Q हो गया 2 ratio 1 तो ऑंसर हो गया 1 ratio 2 और 2 ratio 1 में ध्यान रखेगा इसको गूंद मैंने इसको मेंने शूट कर लिया next आता है इसके लिए एक ट्रिक और है इसका जो आंसर रहेगा ऐसे कुश्चंस में इसके बाद हमें करना क्या इसमें सवाल को कुछ इस्टरी के से करेंगे तो अगले ट्रिक की और बढ़ते हैं आज का गुल्डें ट्रिक माने जाएगा तक अगले तक शुड़े रहोगे बहुत अच्छा ग्यान मिलता रहेगा पॉइंट सी जी होंगे एकस वन और यवन चैक है और एकस टू और वाइटू डिविजन कर रहे हैं रेशियो को इन जॉइन कर रही है तो इसके लिए फॉर्मला रहेगा ममेशा रहेगा के बराबर माइनस वाइवन अपॉन वाइटू जान सब्सक्राइब है माइनस एकस बन अपॉन आपॉं ऐस्टू इस टारीक से आप कर सकते हैं ध्यान रकिए का वाइक रिए य के लिए एकस अगला कोश्यन आता है पालिवन और फॉर डिविजन और एकस एकसेश के लिए लिए निए यह वाले पकड़ लेंगे मैनस वाइनप पत्म यह हमारा पाउट चोटा होगा है नेक्ट बढ़ते हैं हम लोग बोल सकते हैं तो इसके लिए फॉर्मला क्या है एक डियाग्राम मनाते हैं हम लोग बोल सबसे पहले ज़्यादा हम डीप में जा रहे हैं बहुत अच्छा है इसको कैसे कर सकते हैं यह एक्स वन एकस तू वाइटव एक्सत्रीग यत्री यह दिया है तो सेंट्र ऑफ triangle of intersection of the mediums always ask here question आता है in the centroid of centroid is pass sorry centroid is pass of point of intersection of medium intersection of mediums अगर वो यह बात बोलता है तो आप करेगा a g upon g d ब्राबर always 2 upon 1 तो जी का value क्या हो जागा formula हो जागा x1 plus x2 plus x3 upon 3 and y1 plus y2 plus y3 upon 3 इस तरीकिस हम लोग कर सकते हैं तो एक questions आता है from the vertices of any triangle from vertices of any triangle तो इसके बार जो topic आएगा इसी में वह आप लोग 11 कभी पढ़के नहीं आते ठंक से वह हमें पता ही है तो उसको जहां से समयने और यह भी आपने ठंक से 10 तो नहीं पढ़ा होगा मुझे पता है तो यह तीन questions तो find the centroid of triangle तो पता ही होगा तीनों को अगला कुश्चन आता है if any centroid of triangle is 3 and 4 centroid of triangle ही उसने दे दिया find the vertices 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 क्या है a x1 b 0 y और c 6 5 find the value of x and y अब क्या करेंगे value लगा रहेंगे कुछ नहीं करेंगे और क्या है 3 हो गया और x plus 6 बराबर 9 तो x के value गया गए 3 and y के लिए 1 plus y plus 5 upon 3 4 तो 3y plus 6 बराबर 12 तो y बराबर 6 यह questions हमारा हो गया तीक है इधान रखिएगा अगला कुश्चन आता है centroid of triangle for the mid points और sides और जड़ी side ही दे दी उसने तो क्या करेंगे जब उसने side की conditions दे दी important रहता है इधान रखिएगा centroid of triangle centroid of triangle when mid points are given यही sides दे दी उसने तब क्या करेंगे a b c x3 y3 x2 y2 x1 y1 तो formula वही रहेगा जी ब्रावर x1 plus x2 plus y x3 upon 3 and y1 plus y2 plus y3 upon 3 इसको कर लेंगे हो गया खतम इस तरीके साब सवाल को कर सकते हैं तब हमारे पास formula लगेगा ट्रेक ध्यान रखिए 3 alpha minus x minus x2 3 beta बराबर i1 plus y2 ध्यान रखिगा इस formula को याद रख लीजगा काम आने वाला है बहुत जदा बद alpha भी टंदर वाला हो गया बाकि सब x3 y3 मैंने गयब कर दिया question आता है from any triangle vertices are n,2,3,4 and centroid is 5,6 यह centroid है vertices दो दी है और तीसी vertices निकालनी है तो वाला लगा तो 3 into alpha यह alpha हो गया minus 1 minus 3 बराबर 11 और 3 into 6 minus 2,4 12 और आने वाले जो topic आप पढ़ना चाहते हैं वो मुझे बताते चाहिएगा next point आता है slope slope क्या होता है x axis पर होता है y axis पर होता है slope का क्या drama है एक line आती है यह m बराबर 10 theta हो जाता है और इसमें y axis से होके जाएगी तो m बराबर 10 90 प्लस theta यह बहुत मज़ेदा ट्रीक आने वाला है तो question आता है find the straight line that is low which y axis is it and y axis दे रखा है angle 45 दे रखा है तो लगा दो formula y axis m बराबर 10 90 प्लस 45 तो कितना हो गया 10 एक सो पैते जैनी value पता ही है minus 1 इस स्लोप आनसर में जैनी minus का कॉट 45 90 प्लस theta अगर उसने बोला x axis पे angle 60 axis at angle 60 तो m बराबर 10 60 10 60 का value लगा m बराबर root 3 खाता मानसर y axis पे अगर 30 दे रहा है तो अलग question आएगा अगला question आता है slope of straight line passing through two points x1 and y1 x2 and y2 तो formula लगेगा m बराबर y2 minus y1 x2 minus x1 ठीक है अगला इसका question आता है formula दिया है 80 का square 81 281 82 का square 282 ऐसे question दिया है तो question में लगा देना value हमाने पर answer मिल जाएगा तो उमीद है आज का topic इतना ही हमोत है आप questions करेंगे कलम condition of coloniality परेंगे conditions क्या होती है ठीक है को लिटी के बारे में पढ़ेंगे quadrants के बारे में पढ़ेंगे quadrants क्या होते है इसके बार equation of straight line पढ़ेंगे आने वाले topic बहुत interesting होने वाले हैं उमीद है आप मेरे साथ जुड़े रहें आज के topic में इतना ही वीडियो का अंतक देखा उसके लिए धन्यवाद like जरूर करना है शेयर जरूर करना है अगर चैनल पर लाए है तो subscribe जरूर करना है तो जो note करने को रहागे है फटावर note कर लीजिए और जो discussion में पुरानी link डाल दी जाते हैं वर्क शीट फॉर्मला शीट जो आपको चाहिए वह आप उससे ले सकते हैं मेरे contact नमबर आपके पास हैं आने वाले वीडियो बहुत इंट्रेस्टरिंग होने वाले हैं साथ जोड़े रही हैं इस वीडियो आज कॉडिनेट करेंगे और करते रहेंगे कंडिशन सब के पता लग गई है क्वाणिटी पता लगी गया है तो बहुत है आज कहते हैं काफी मैंने हद तक टॉपिक कवर करा दिया बिना बोले बोला है तो घर बैटें सीखें और जब तक सीख सकते हैं करिए और लॉकडाउन के बाद आपका पेपर तुनन चल दिया जाएगा पांच जून को इनकी डेट अनाउंस हो जाएगी मीटिंग है तो उसके बाद अपना लग चाहिए नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ना हो आप मुझे बता जीजिए वही आपका लगा दिया जाएगा जब तक के लिए मुझे दीजिए जादत आज के टॉपिक में नहीं अक्षिलासिस अक्षिसर के जान में पर नहीं वीडियो को जरू लाइक करना है शेयर जरू करना है कमेंट करना है सब्सक्राइब करके बताना है जब तक के लिए मुझे दीजिए जादत नमस्कार सुकी रहें कीफ सेफ धन्यवाद